ये तो कंटिन्यूसली आप ड्राइव कर रहे हैं, जैसे आप एक बार पल्सर, उसके बाद में tvsraider हो गई, या फिर होंडा की शाइन एसपी, हीरो की ग्लैमर वगैरह, जितनी भी 125 सीसी आती है, यदि आप एक के बाद एक गाड़ी ड्राइव करते जाएंगे तो आपका परफॉर्मेंस का एकदम बेस्ट। हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लेके आया एक लाख के बजट में आने वाली बजाज की Pulsar 125 सीसी। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको चाहिए 150 सीसी वाला पल्सर का लुक, लेकिन आप चाहे तो परफॉर्मेंस में थोड़ी यदि कॉम्प्रोमाइज करना चाहे तो आप पल्सर की, सॉरी bajaj pulsar की 125 सीसी आप ले सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो के एंड तक बने रहे। तो फ्रेंड्स ये रहा पल्सर का फ्रंट लुक। इसमें मास्क के साथ में यहाँ पे आप मडगार्ड में देखेंगे, यहाँ पे मडगार्ड में कार्बन फिनिश के साथ में यहाँ पे सिल्वर स्टिकरिंग मिल जाती है। साथ ही में यहाँ पे मिल जाते हैं हमें अलॉय व्हील, जो कि रहने वाले हैं हमारे 17 इंची के ट्यूबलेस अलॉय व्हील। यदि आपको यहाँ दिख रहा हो अस्सी सौ सत्रह लिखा हुआ है। अब बात कर लेते हैं इसके डिस्क ब्रेक की, तो इसमें हमें इसमें हमें फ्रंट साइड में डिस्क ब्रेक मिल जाता है, लेकिन पीछे साइड में हमें कोई भी डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलता, नॉर्मल Drum ब्रेक ही आते हैं। अब जैसे इधर बात करें तो यहाँ पे सॉकर्स में हमें रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, और यहाँ ऊपर की जैसी बात करते हैं आप तो यहाँ पे ओल्ड लुक में मिरर दिया गया है, यहाँ पे ब्रेक के साथ में कवरिंग प्लेट लगी हुई है। अब जैसे इसके इंजन में आए, यदि मैं Pulsar 125 सीसी के इंजन की बात करूं तो इसमें 4 stroke D T S I single cylinder 2 valve engine मिल जाता है, जो कि बहुत बेहतरीन पावर जनरेट करता है। साथ ही में इसमें हमें fuel tank की कैपेसिटी की बात करें तो fuel tank की कैपेसिटी इसमें 11.5 लीटर की मिल जाती है, यानी कि 11.5 लीटर की मिल जाती है। इसकी लेंथ की बात कर लूँ मैं तो 2055 एम एम की इसमें लेंथ मिल जाती है। विड्थ की बात करूँ तो सात सौ पैंसठ एम एम की विड्थ मिलती है। अब बात कर लूँ इसके हाइट की, तो हाइट हमें 1060 एम एम की इसमें हाइट मिल जाती है। यदि व्हील बेस की बात करें तो इसमें हमें 1320 का व्हील बेस मिल जाता है। और यदि ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लूँ तो ग्राउंड क्लियरेंस इसमें हमें एक सौ पैंसठ एम एम का मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है, बट ऑफ रोडिंग में थोड़ी सी दिक्कत दे सकता है। मैं इसके साइड लुक या फिर साइड प्रोफाइल की बात करूँ तो इस टाइप से दिखती है। ये ऑन रोड 1,13,000 के आसपास पड़ जाती है, जो कि स्पोर्ट्स या फिर कपल सीट जिसे बोलते हैं, उसमें अगर आप प्लेन सीट लेते हैं तो 1,10,000, 1,11,000 के आसपास में पड़ जाती है। ये बालाघाट एमपी का प्राइस है। ये रहा इसका फ्रंट लुक, साथ ही मैं डैशबोर्ड दिखा दूँ आपको, इसमें पूरा फुल्ली डिजिटल रहता है। ये गाड़ी अभी चल चुकी है आठ, आठ सौ इक्यासी किलोमीटर। आज या कल में इसकी पहली सर्विस हुई है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कल हुई है कि कब हुई है। यहाँ पे मिल जाता है हमें इंजन कट ऑफ, यहाँ पे हमें थ्रॉटल मिल जाता है, यहाँ पे डिस्क ब्रेक के ऑयल गेजिंग वगैरह देखने को मिल जाती है। इधर साइड की बात करूँ तो यहाँ पे इंडिकेटर के कंट्रोल मिलते हैं, यहाँ पे हॉर्न के कंट्रोल, यहाँ पे लाइट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। साथ ही में अब ये पास के इंडिकेटर की बटन है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके बैक साइड की। बैक साइड में बात करने से पहले आपको मैं बता दूं, यहाँ पे हमें मिल जाता है साड़ी गार्ड, जो कि फीमेल वगैरह के लिए यूज़ होता है, और यहाँ पे लेग गार्ड भी बोलते हैं इसे। यहाँ पे साइड स्टैंड, मेन स्टैंड मिल जाते हैं। अब यदि इसके गियर्स की बात करूँ, इसमें हमें 5 गियर मिल जाते हैं, पहला सामने, बीच में न्यूट्रल और पांचों गियर पीछे लगते हैं, यानी 4 पीछे लगते हैं। ये इस टाइप से रहता है इसका इंजन। यहाँ पे मिल जाती है हमें फ्यूल लीड, जो कि ऑन ऑफ रिजर्व।
चलिए अब बात कर लेते हैं इसके बैक साइड में। यदि बैक साइड की बात करूँ तो यहाँ पे हमें कट ऑफ़ ग्रेब हैंडल मिल जाते हैं, जबकि उसमें पूरा राउंड शेप वाला आता है, जिसमें फ्लैट सीट रहती है। यदि मैं बैक साइड की बात करूँ तो यहाँ पे हमें एलईडी स्टॉप लैंप वगैरह मिल जाते हैं। यदि आपको पॉसिबल हो तो मैं दिखाऊँगा ज़रूर। ये देखिए यहाँ पे फ्रंट लाइट, यहाँ पे नीचे में हमें रिफ्लेक्टर मिल जाता है, यहाँ पे नंबर प्लेट के ऑप्शंस, यहाँ इंडिकेटर जो हेलोजन में मिलते हैं, ना कि एलईडी में। यहाँ पे मिल जाता है हमें मड फ्लैट, जो कि कीचड़ वगैरह आने से रोक देता है, साइलेंसर कवर वगैरह मिल जाता है। चलिए ये तो बात हुई इस गाड़ी के लुक की और परफॉर्मेंस की। अब यदि बात करें इसके माइलेज की, तो जो कि कंपनी क्लेम करती है इसका 65 65 यानी 60 प्लस क्लेम करती है कंपनी, बट अभी तक इसकी जैसे पहली सर्विस हुई है तो ऑनर ने मुझे बताया कि 60 तो नहीं बट 55 प्लस निकाल दे रही है। यहाँ पे मिल जाता है हमें लॉक, जिसमें कि शायद से टूल किट रहती होगी, इसे ओपन करते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही ओपन करेंगे तो हमें बैटरी का बॉक्स देखने को मिल रहा है। मैं इसे पूरा ओपन नहीं कर रहा अभी। यहाँ पे फ्यूज देखने को मिल जाते हैं। टूल किट मेरे ख्याल से शायद उस साइड में रहता है, आपको उस साइड भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे पंद्रह एम्पियर प्लस दस एम्पियर के फ्यूज लगे हुए हैं। चलिए उस साइड में खोलते हैं। टूल किट इस साइड में तो नहीं रहती, इस सीट के नीचे में रहती है, जो कि एक लॉन्ग प्रोसेस है। इसे खोलने के बाद में पहले फ़र्स्ट सीट निकलेगी, उसके बाद में बैक वाली सीट निकलेगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके कंक्लूजन की। फ्रेंड्स, यदि बात करूँ इसके कंक्लूजन की, यदि आपका बजट है एक लाख के आसपास का और आपको चाहिए एक स्पोर्ट्स बाइक जो कि एक अच्छी परफॉर्मेंस दे, साथ ही में लुक भी इन्हेंस करके प्रोवाइड करे और आप थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे पावर में, तो आपको पल्सर एकदम बेस्ट लगेगी। लेकिन इसके कॉम्पिटि कट करेगी लेकिन इसके कंपटीशन में भी कई सारी है, जैसे tvsraider भी है, शाइन एसपी भी है। यदि इसके लुक की बात करें तो हर कोई की चॉइस अलग अलग रह सकती है, अपने अकॉर्डिंग जो जिसको लुक पसंद आए वो रहता है। यदि आपको कोई एक बाइक चाहिए तो कंटिन्यूसली आप ड्राइव करें, जैसे आप एक बार पल्सर, उसके बाद में tvsraider हो गई, या फिर होंडा की शाइन एसपी, हीरो की ग्लैमर वगैरह, जितनी भी 125 सीसी आती है, यदि आप एक के बाद एक गाड़ी ड्राइव करते जाएँगे तो आपको परफॉर्मेंस का एकदम बेस्ट आइडिया मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट जरूर करना, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। लेकिन इसके कंपटीशन में भी कई सारी है, जैसे tvsraider भी है, शाइन एसपी भी है। यदि इसके लुक की बात करें तो हर कोई की चॉइस अलग अलग रह सकती है, अपने अकॉर्डिंग जो जिसको लुक पसंद आए वो रहता है। यदि आपको कोई एक बाइक चाहिए तो कंटिन्यूसली आप ड्राइव करें, जैसे आप एक बार पल्सर, उसके बाद में tvsraider हो गई, या फिर होंडा की शाइन एसपी, हीरो की ग्लैमर वगैरह, जितनी भी 125 सीसी आती है, यदि आप एक के बाद एक गाड़ी ड्राइव करते जाएँगे तो आपको परफॉर्मेंस का एकदम बेस्ट आइडिया मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट जरूर करना, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।